ठीक है पहले हम इसका syllabus देखते कि इसमें क्या-क्या पूछा जाता है और क्या-क्या होता है इसका मिकल्चर में तो फर्स्ट नंबर पर जो आपका आएगा अगर देखें नंबर वन पर है तो आपका है अपीदा अपीदा ठीक है अपीदा या आप इबाड़त कह सकते हैं ठीक है इबाड़त अपीदा होगे आपका बिलीज और अपके प्रेयर्ज ओके एक टोपिक यह है और सेकंड टोपिक आपका सी रत है सी रत सी रत रसूल सी रत रसूल के मीनिंग मतलब यह है कि जो प्रोफेट मुहम्मद है उनकी बायोग्राफियों की लाइट हिस्ट्री ठीक थर्ड अप्शन में है कुरान एंड खदीज यह होगा थी थर्ड फिर फॉर्थ हैगा फॉर्थ में आपका है लिस्ट्री आफ मुस्लिम्स इन इंडिया मुस्लिम्स इन इंडिया मुस्लिम्स कुल्चर्स इन इंडिया इंडिया ठीक है और शिक्थ टॉपिक है आपका शुफीजम सुफीज और अउलमा सूफीज एंड यू ए फूलमा यह छे टॉपिक्स हैं इन इंडिया विए ठीक है इन इंडियन पॉंडेक्स यह चे टॉपिक्स हैं अब नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे सबसे पहले अकीदा और इबादत यह दो टॉपिक्स हम बताते हैं वह आपको अकीदा में क्या क्या आता है यानि आपके जो बलीप्स हैं अकॉडिंग टू इसलामी कल्चर बताना है इसलिए अकॉडिंग टू आसलामी में बता रहा हो थो बलीप्स में आपको होगा सब्से पहले अगर मुस्लिम हैं तो उनको शायद इमान मुफसल याद होगी यही यह belief है टीक है? यह दीटेल है अकिदे की अकिदे में सबसे पहले अल्लå इन पर belief अल्ला पर belief होना चाहिए नंबर two पे आएगा आमन तुब अमलाइकती यानि रिष्टे फॉत खुरूश्म लिटाइब बुक फोड़न वह पैसे थे पे थे बुट्रू आ जाएगा अस्मानी बुक्स है जो भी जो भी है इतने बुक्स हैं उसकी डिटेल आपको ना तो पुरान में मिलेगी ना अधीष में मिलेगी बस यह कि बुक्स हैं तो सारे जितने भी पूर्ट पर फूर्ट पर है यानि सारे मेसंजर्जर्स पर नभी पर जितने भी नभी है ठीक है फिफ्ट है फिफ्ट होगे फिफ्ट आमनत बिल्लाही वमलाइक दी वकुत दी वरुसुली वल्यूमिल आखर अनी आखिरत आखिरत पर ठीक है डूम्स लेकर एक आखिरत होगे फिफ्ट वल्कद्र जो तकदीर होती है तकदीर होगे सिक्स तकदीर में दो पाट है एक गदर खैर है एक शर है यानि जो भी ओ गुड़ हो बैड़ हो तकदीर ही एंट सेवन बास बादल मौत इसको कहते हैं दो बारा मरने के बाद दोबारा जिन्दा किया जाना उसको कहते हैं ठीक है उसको आप इस तरह समझ सकते हो दोबारा जिन्दा किया जाना समझ लिए आप कि अगर यह सेवन है कि इतना तक समझ सबको क्लियर है जिसको भी क्लियर नहीं बताएंगे अधाय जो होते हैं यह बिलीव्स होते हैं यह बिलीव्स हैं सबसे पहले हैं अल्ला पर इमान अल्ला पर बिलीव रखना सेकंड परिश्टे यानि एंजर्स जो भी है उन पर थर्ड़ पर हैं बुक्स आसमान की जो भी अला ने विविल किये हैं वो सारी बुक्स कि देन मैसेंजर्स जितने भी नभी आएं पेगंबर आएं सब पर और फिर उसके बाद पांच नंबर पर है आखिरत आखिरत पर नंबर शे पर आगया तक्दीर यान वला कद्र तक्दीर कहते हैं उसमें खैर और शर्ड मींस की इट कैन बी गूट और यह वह तक्दीर कि यानि इसको आप हश्र कह सकते हैं तो इसको कि यह यह तक सबको किलियर है उसके बाद एक एक डिटेल बताऊं कि इसको कि यह वह बता है को एसा जिए को किलियर नहीं है आखिए खुश्चनवाज और कौन कौन है उनम सिबगत और नजर दीन और कौन कौन है सबको किलियर है आवाज नहीं जा लिए इसको किलियर है इतना हो गया अब इसमें सबसे पहले आप लोग कौन लोग है नो लोग है फाते खुश्चनवाज मजर लिस्ला मौई नश्र मुर्तजा नजर दीन सिबगत इतने ही हैं तो इनमें सबसे पहले जो मैंने बता है नगरान पर अल्ला या यह जो सेवन चीज़ें हैं साथ चीज़ें इन पर इमान लखना इसी को कहत जो है यह है इतुमें इबादत है इबादत में क्या क्या आएगा कि इस्ताम के गच्ते चैन्टाब और पांच है इस तो इसको इबादत अब इस अब तो इस और रहे है कि ऊघ्ट है और अगए नम्बर एक हो जागा टिया है कि नमाज करने आना टिमिए यह बKim नमाज है मैंन और बादत का में तोद्ट कि मेंट होता है है कि नमबर तो ये जकात आपका जकाat रोज दोना जाएंगर नमबर ये आ जाए अब को वह जाएगा तो नमबर चार्ट जाएगा हज क्योंकि इबादत में यहां से स्टार्ट होता है पहले आपका बलीफ होना चाहिए जब इसलिए पहले अगर कोई भी इमान लाता था इसलाम खूबल करता था भी एक्सेप्ट करता था तो सबसे पहले उसको खलमा पढ़ाए जाता था यानि कलमा पढ़ लिया तो इसका मतलब की वह अब मुसल्मान हो चुका है अब उसके ओपर इबादा यारी जो भी प्रेयर्ज है उवह लगेंगे प्रेयर्ज में से नमाज क्या आएगा फिर जाके नमाज जकात रोजा हज ठीक है इतना है इतना के लिए रहो गया अब हम पहले नमाज को बताते हैं आपको जो नमाज है ना की क्रीमें नहीं पांच है पांच है वो क्या चूड़ा बताईए बताई क्या चूड़ा इमान मैंने बात बोला ना आपको देखिए दो पार्ट डिफ्रेंस नहीं बताता हूं पाहिला जो आपको मैंने अभी बताया एक है अकीदा यानि ब्लीव आपकी जो है इसका पार्ट है ठीक है और दूसरा जो पार्ट था वह इबादत का है ठीक है इबादत में यह चाह रहाते हैं नमाज आएगा नमाज रोज के बाद रोजा जखात और जया करके हज ठीक है समझने आ गया और यह चाह हो गए और यह जो एक है पांच माँ इमान जो है यह पांच मिला करके इसलाम के पांच जुकन यानि पाइफ पिलर्स जुशे कहते हैं पाइफ पिलर्स ऑफ इसलाम डेइस इमान नमाज जोजा जखात हड़ इस आद फाइफ फिलर्स ऑफ इसलाम यह अगिदा कर रिपीट कर देजिए और बोल देता हूं मैं लिखते जाए अकिदा कि इतना तक समझ में आ गया ना कि अकिदा क्या है अकिदा यानि बिलीव करते हैं बिलीव किन चीजों पर करना तो बिलीव के लिए मैंने साथ चीज़ें बताई थी नमबर फरस्ट पर बताया था अल्ला आप रुकिए लाइन तो कि अपको एक इमेज में शो करना हूं ठीक है झाल टो कि अ इजन बताव पर दो में शो कि अ हूं एक है कि इसक्रीश पाझ खर्वाष सेर्ड यावाश प्रूम पाझ में विए, हो कि समझ वावा इसक्रीश है इस्क्रीन शेयर नहीं हो रहा है इसक्रीन आपको दिख रही है इसक्रीन शेयर होगा इसक्रीन दिख रही है कोई मैं कौन करके बुले गए अब दिख रहा होगा अब दिख रहा है तो यह देखिए आम बता रहो पहला आमन तो भी इंदेख रहे हैं यह जो फर्स्ट है यह वाला अब दो बिल्लाही मतलब आला पर एक इमान यह होगे एक पार्ट सेकर्ड यह मलाइका दी यानिए एंजल फरिष्टे दें कुतुभी यह बुक्स जो भी आस्मानी बुक्स हैं वह रुसूली इंस मेसेंजर्स जितने भी मेसेंजर्स हो वो वल्यों मिल आखर यह जो भी प्रक्दीर और बास बादल मौत इट मींज थर्ष्र मनने के बाद दुबारा जिंदा गया ठीक यह कि समझ आगे तयामत हाँ डियॉफ जैज्जमेंट ठीक है समझ में आगे ना बिल गया कौन पूछे थे उनको समझ में आगया है कि ने समझ में आगया है चार क्या करें नमाज रोजा प्रेयर्स को जकात, हज, यह चार पार्ट बताया है, ठीक है, इन चार में से अब मैं नमाज को डिसकर्स करने जा रहता है, जो वे सुरी, अगर आप मुस्लीम है तो आपको पता होगा नमाज कितने वक्त फर्ज है, सबको पता होगा नमाज पांच टाइम फर्ज है येस पांच टाइम है पज्र जहर असर मगरीब लिशा यही है एक दो तीन चार पांच यही है लिए जहर नहीं सुननत दो राकाष बाद में नको नहीं ईतना ही सब्सक्राइब अब सुनत में दो टाइप outside है सुनत मुभुत आज originat पढ़ना ज二 सुद जडूरी है तो जो जरूरी है तो उसलिव है उसलिकर चारकात फर्ज से पहले है चले काट फर्ज है दो रोकात पर्ज के बाद है टोटल दरस हो गया ठीक है मंगेशा में चार या बीटिवल है प्रिग में दोट त्लथ या झाल है डोशोशा है कि तीन या एक कि इसे वित्र साथ में तीन ऑगा तो यह टोटल है रकाद इतना समय जा गया है नमाज पढ़ते हैं और जानते हैं तो पता ही होगा उसके कोई बतानीक जरुबत है नहीं मुझे शायद फिर भी मैं बताया था यारॉपको ठीक है और किसी को कोई यहां तक सबको क्लिए है पांच वक्ती की नमाज या नमाज नमबर एक वज में चार अगल दू सुननत और दो फर्ज में तोटल four total four आधिक है जोहर में चार फर्ज चार सुननत पहला फिर चार फर्ज फिर दो सुननत तोटल ड़स ऐसर में सिर्फ चार फ़र्ज हैं मगरिब में तीन फर्ज फिर दो सुनत टोटल 5 इशा में चार फर्ज दो सुनत तीन या एक जैसा भी हो वो मिलाकर के टोटल 9 या सेवा ओके कि इतना फाइनल हो गया कुछ नमाज है जो अलग से होते हैं जैसे कि उनको इसमें नहीं किया ते जो तुरान में जिक्र रहे कि प्लियन रकातुन नमाज पढ़ना ही है और सुनत वह है जो आप मुहम्मद स्लुप्ट है उन्होंने हमेशा पढ़ा हो तो उसको कहते हैं सुनत सुनत दो टाइप में बता है न इस फर्ज नमाज के क्या है जो कि आपको ज़रूरी यह पढ़ना ही है ठीक और सेकेंड होगे सुनत कि आप फार्ज में यह समय लिए कि अल्ला की तरफ से ना जरूआ था अल्ला ने कहा है इतने तरकार पढ़ना तो पढ़ना है सुनत में दो टाइप है नंबर वन जो कंपल्सरी है कंपल्सरी होंगे और दूसरा कंपल्सरी नहीं है में अपने तरफ से पढ़ने कुई और कंपल्सरी में वह इस वज़ा से कि आप सब्सक्राइब सब्सक्राइब ने हमेशा उसको पढ़ा है इस वज़ा से उसको सुने ते मौक कदा भी करते मों ठीक है कि मौक कदा कि अब नबर वन पर मौक कदा था ठीक है इस वज़ा से जरूरी है कि आपने मौक कदा था यह ने हमेशा इसको पढ़ा है जो फजर में दो रखाट जोहर में चार रखाट फिर दो रखाट और मगरिब में दो इशा में दो यह जो है कि इस वज़ा से जरूरी है कि आपने मौक कदा में जो है जैसे कि आपको इशा में है इशा में चार रखात है अस्र में है तो वह जो है आप सब्सक्राइब ने कभी पढ़ा है कभी नहीं पढ़ा है इसका पढ़ना जरूरी है जो कंपल्सरी वाला हं यह वाला यह वाला पढ़ना जरूरी है पर आपको इसका तो शवाब मिलेगा नहीं पड़ेंगे तुम कुछ गुना नहीं की यहां तक लिए नमाज के लिए होगा सब को पिर नेक्स में आगे बढ़ूंगा तो कोई ऐसा है जिसको समझ में नहीं आ रहा कुछ क्लियर नहीं हो पर आ है कोई भी हो तो बता है ठीक है इतना हो गया क्लियर नेक्स आपका है नमाज को हो गया पूरा रोजा है ठीक है रोजे में क्या है रोजा फर्ज है यानि और उसमें भी कितने एक महीने का एक मन्त का पूरा रोजा और वो मन्त कौन सा है रमजान है ठीक है यह पूरा मन्त है यह रमजान है इसमें पूरा यह मैंने का पूरा फर्ज आपका है ठीक है यह भी कि लिए इसमें जादे कुछ है नहीं इतना समझ में आ गया अब मैं आपसे पूछूँगा अब बताईए आप मजहरुल इसलाम मजहरुल इसलाम जैस आप माई कौन कीजेगा मजहरुल इसलाम माई कौन की जैस अब बताईए मैंने बिलीव नाजिक देने क्याट करना है जी अकिदे में किसे अल्ट इसलाम के जाद सब भरोसा रखना बिलीव करना इसके बाद बरोज हर्ष इसके बाद नभी पाफ स्लूल इसलम और मनलब चारों मेसिंगर पर भरोसा इसको मानना और फृष्टों पर इसके बाद चारों किताबों पर इमान रतना अधाव जाद दोबारा से बता रहां को मैं इतने भी मेसेंजर्स हैं और बुक्स हैं पश्टें अल्लापर इमान तो ही है नंबरे ठीक है नंबर 2 पर जो है बुक्स है इसमें हर एक हरे इक नंबर तो पता नहीं है कितने नभी आया कितनी लते पर इमान लखना सबसंटे नहीं उसको मनना है तो सबको आपको थो दोए ंए तो ऐसे मिलेंगे जो पूर्च कर रहा है और कुछपर कर है कि यहां ठीच है जो मैश नहीं करहां उसको आप छोड़ दिजी को पास है इतना ही है जितने भी आस्मान की किताब है उस सब को मानना है और मेसेंजर के उभी इसमें आप अलग नहीं करेंगे चार है या पांच है इस तरह करके नहीं कर सकते हैं ठीक है ना जो भी बोल ले ते वह यह डिफ्रेंस खतम कर लें कि अब दुए कि अैंगे अगह गुलीफ को गया इब इबादात में जाकर क्या आपना नमाज रोजा हो गया थर्ट नमबर पर इबादात में आता है अधाया जकात एक तरफ का टैक्स है जो मुस्लिमों पर लगता है मुस्लिम कर और वो टैक्स अल्ला की तरफ से है उसको कोई इनसान ने अलग से नहीं लगाया है नभी नहीं नहीं लगाया है वह 2.5 परसेंट लगता है किसके लिए यह कितना हैं यह कितना है 7.5 यानी साड़े साथ कि इतना आपके पास साड़े साथ में जो कि पूल जो लाप चलता है 12 12 ग्राम इस एक्वज़ नो पूल तॅल अभी का है यह कभी-कभी जो तो मेजर्मेंट होता वो डिफ्रेंस होता रहता है तो साड़े साथ तोला जो भी सोना होगा उस पर जखात लगेगा या फिर कि साड़े बाउन तोला इतना है यह दो अलग लग है यह जो लिमिट होता ना निखदार है यहां अगर इस लेवल तक आप पहुंच आपके पास है तो आपको जखात आप पर फर्ज है इस लेवल है यह इन दोनों के मिला मिला करके पहुंचे एक जिगह है या आपके पास business है इतना पैसा है यहां तक पहुंच जा रहा इतना तक किस लिमिट को तो ठीक है कि वह जब कैलकुलेट कर लेना भाई कितने ग्राम को होता है कल्कुलेट कर लेना ओके मैं ऐसे फूरा पार्ट है इतने अगर आपके पास इतने दौलत है साढ़े साथ सोना हो या साढ़े बावं तो चांदी हो या दोनों के बराबर आपके पास पैसे हो या property हो जो भी यह उस पर लगता जाए कि जकात पर इतना इतना इक पार्ट है और जकात किसको दिया जाए वह फार्ट कि इतने पर लगता है जकात इतना तो पता चल गया यह सिर्थ मुस्लिम पर है तो इसको आप पढ़ेंगे जाते कि हिस्ट्री में जिजिया इस्ट्री में लगाया था उससे पहले भी लगा हुआ था तो इसलिए था कि मुस्लिम से जिजिया लेते थे एक ठीक है और पुश्नीत हूँ जिजिया का टैक्स ही होता है और अनाज वगर में हाँ एक बार और बता दिजैज़ अच्छा चलिए ठीक है बैस्किली कितना है टू पॉइंट फाइपरसेंट लगता है इतना तो इतना किल वह मैं अपने आपके पास है उसके ओपर एक तरा से जरूरी है कि आपके माल को कुछ इससा आपके जो गरीव लोग हैं जो इसको है कि वह उनके पास पैसे नहीं है दौलर्ट को खापी नहीं सकते हैं उनके लिए कुछ आपका पैसा इसने मालो इस लिए होता है तो वह 2.5 परसेंट होता है हंडेट में से तो दहाई रुपए अब उसका जो एक लिमीट है कि किस लेवल कितना पैसा हो तो लगे उसमें पॉस्त है कि 7.5 यानि तो तौला जिसे कहते हैं तौला ठीक से साथ साथ तौला गोल्ड हो या फिर 52.5 तौला सिल्वर हो ओके इतना तक समझ जा गया कि दोनों में से कोई हो या तो इतना गोल्ड हो या इतना सिल्वर हो अब उसके बाद यह कि अगर यह दोनों तो नहीं है लेकिन आपके पास पैसे की शकल में रुपीज है या प्रॉपर्टी है या फिर अधर बिजनेस है वह सब है अगर वह सब मिला करके इतना हो जा रहा है या इतना हो जा रहा है तो भी आपको देना पड़ेगा 2.5 पर यह और कब देना है जबके आज की डेट या आज कितना है 30 दिसंबर 30 दिसंबर है आज आपके पास 1000 प्रॉपर्टी आई है और नेक्स्ट यह जो 2023 थर्ट इसको देना है और किन को देना है आप जकात निकाल है आपके पास इतने पैसे हैं कि आप जकात दे सके हैं तो किन को देंगे आप कि उसका भी एक है कि वर में जड़ा चार्ज में लगा लूँ तो जकात कि इसको देना है उसमें भी क्याटेगरी है उसमें पुरान में आपको मिल जाएगा कि तो सॉरी चार्ज लगाना पड़ेगा ज़रा वेट करने हैं कि गाइब गाइब गज़ार जाएब दो देना है तो जकात कि सके हैं ये एक पार्ट है है लकात तो देना है लेकिन आपके पास है आप देंगे तो किसको देंगे वह एक पार्ट है तो इसके लापको खुरान में एक कुरी आयत मिल जाएगी इननमस्दकात तो फुराइए वहाज़े वाल्मसाकीन अलेहा वाल मॉल्लेप लुख मुफट इखावी वाल गाली वाल आट लोग है उननों को जगात देते हैं तो आयत आपको निकाल के दिखा देता हूं लिए लेट कीज़ेगा ज़रा से तो आए आए तो वह आठ लोग है ठीक है नंबर वन पर आपको पर इसकीन शेर वॉल इसकीन बताईएगा शेर वॉल की नहीं अब इसकीन देख रही है खुश नमाज आप यह माइक और करके बताएए यह वाली स्कीन देख रही है गुगल वाली कि मसं करो बताएएएभ मिजब वगले कि झाताः है गुवल कर रही है झाता है का लो देख रहा है चाव और वो है आब.... झाल झाल दिख रहा है? अब दिख रहा है? येस नो आइकन सी तो फर्स्ट देख लिए अब इसमें देखिए सबसे पहला फक्तीर लिल्फुकराई नमस्दाफातु लिल्फुकराई ये तो फक्तीर फ़स्ट है ठीक सेकर्ड वलमस्याकिन निस्कीन जो कहते है वो है यानि जो जगात उसनने के लिए जाता है उनको कहते है ठीक फूर्थ पार्ट है वो होता है कि जो ये अभी तो अब ये अब रहा नहीं लेकिन उसको कहते है जब कोई उस टाइम जो न जब यह हुक्म आया था तरह हुआ था अर्ट जो अर्ब ये अर्ट पार्ट है घटाब लया करते है जो चोड़ाने के लिए उर्ट विछ इए जाता कलंव कर्द लाफ्द है और पिर आप की वॉर्स होते हैं तो अ इसके लिए जाते थे उनको कहते थे पी सबीलिल्द है डास जो है अट निस सबील इसके पास पैसा नहीं उसका चोड़ी हो गया जो भी होगा उसके पास पैसे नहीं तो वह एक है यह आठ लोग है आध फ़कीर दूसर मिस्कीद सब्सक्रामिल आपना बहुता है जकात सुरते तो उनके लिए और रिकाब कहते हैं जो घुलाम होते थे इस लवी सिट्म तो उनको चुड़ाने के लिए वो गारिमीन जो करजदार रहा उनको सबीर इल्लाः यानि जो जंग में निकले थे या जो भी अल्ला की काम के लिए उनके लिए और इबन सबीर इत मुसाफिर जो सफर पर निकलते हैं ठीक है यह टोटल आर्ट होगे समझ आगे सबको अब सबको समझ जा गया है नहीं आया है येस जिसको नहीं आया पूछ सकता है बता कि कोई है साथ जिसको समझ नहीं है कोई भी जाएगा उसके लिए है कि आप जहां से यानि जो भी जिस कंट्री में आप रह रह रहे हैं जहां के निकल कर मट का पह Ci रहे हो law और कि All this करने में आपको कोई तक्लिफ नहीं को चान ये कि आप अराम से कवर कर सकते हो जा सकते हों और जो आने सब्सक्राइब यहां से वापस आने तक यह लोग आराम से रह सकते हूं तब यहां पर हज फर्ज है इतना सब्सक्राइब पर आपके पास इतने पैसे हो आप अपने कंट्री के रूल के अकॉर्डिंग या भी वीजा पास्पर्ट लगता आप मक्का जा सकते हों और कि अब कि अब इतना सब्सक्राइब यहां से अपने कंट्री से मक्का जा रहे हों और जितना इस डिस्टेंस को पर करने और आपको कोई प्रिशानी गवर्मेंट के तरब से या तो अपनी कंट्री के तरब से या जो हां सौधी गवर्मेंट है उन फोड़ में दोनों के जाएं फिर आप जितने दिनों के लिए तो आपके टोटल किते हो गए इसलाम के अर्वकान यानि पीलर किते हो गए पीलर किते हो गए जल्दी बताते जाहिए पांच नमबर एक पे इमान नमबर दो पे नमाज नमबर तीन पे रोज़ा नमबर चार पे ज़कात नमबर पांच पे तोटल हो गए अब इन में से इमान का पार्ट किस पे जाता जाके बिलीव अकीदे पे जाता है जिसको बिलीव कहते है न यही है और यह बाकी चार पार्ट है यह इबादत में जाता है कि ठीक है इतना समय में क्लियर हो गया पूरा इसमें कोई कंफूजन तो नहीं किसी को हुआ है नो डॉट्स है एनीवन एल्स जिसको कोई कंफूजन हो कि कि किसी कोई कंफूजन नहीं हो कि चली तो यहीं आज यहीं कम पाइंड आप करें ही कि चली तो सबसे पढ़े मैं रिकॉर्डिंग आप करता हूं ल ज घ्थिक कि चली तोस century है लो अ बाइंग हुआ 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 है उड़े मैं पाइंग पाउए पामने वाँ हुआ है हुआ है